सल्मान खान के एक दिन छुटी लेने पर सेकड़ों लोगों को नहीं मिलती सेलरी इसलिए रोज करते हैं काम सुपरस्टार सल्मान खान अब एक और ब्लॉक बस्टर देने के लिए तयार हैं सल्मान की रेस तीनीद पर रिलीज होगी फिल्म में सल्मान के आलावा अचे और बड़े एक्टर एक ट्रेस है खबरों की माने तो बोबी से लेकर साकिब सलीम तक को फिल्म के लिए अच्छी खासी फीज दी गई है फिल्म के आलावा सल्मान दुस साल बाद टीवी शो दस कदम में वापसी करने जा रही है सुमवार राच्शो की लाँचिंग पर सल्मान ने टीवी पर आने का एक सपीरियंस शेर किया उन्होंने कहा पहले मैं टीवी पर आने से डरता था उन्होंने कहा मुझे लगता है कि टीवी सबसे सशक्त माधियम है मैंने अपने पिता से पूछा था कि क्या मुझे शो करना चाहिए क्योंकि वहां आम आदमी होंगे मैं अपने खुद के व्यक्तित्व को लेकर डर हुआ था इस पर सलीम खान ने उन्हें सलहा दी थी सलीम खान ने कहा यही तुम्हारा असली रूप है जाओ और दुनिया को दिखाओ कि तुम क्या हो अगर तुम्हें लोगों ने स्विकारा तो ठीक है और अगर नहीं तो अपने आपको बदलना इसके बाद सल्मान ने टीवी में आने का फैसला लिया बता दे कि सल्मान खान बेना छुटी लिये हर दिन काम करते हैं इस पर सल्मान ने कहा मेरी सोच यह है कि जो रोज मैं काम करता हूँ इस से कितने ही लोगों को वेतन मिलता है तो बजाए इसके कि मैं छुटी लूँ और घर बैठूँ मुझे रोज काम करना चाहिए मेरी जिन्दगी ही मेरा अफकाश है